Jammu loksabha सीट पर आज मतदान हो रहा है और इस सीट पर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी तकरीबन तकरीबन आमने सामने नजर आ रही है। इस पर बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रविंद्र रैना जी हमारे साथ मौजूद हैं। रविंद्र जी, किस तरीके से देख रहे हैं, पहले 19 तारीख को चुनाव हुआ और आज 26 तारीख को, दोनों ही फेज में पिछले 10 साल से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार जीत के आ रहे हैं, इस बार हैट्रिक होगी?
जबरदस्त मतदान हो रहा है और जो लोगों के चेहरों पर खुशी है, जो लोगों के चेहरों पर जबरदस्त प्रसन्नता है और उत्साह और उमंग के साथ जो आज लोग जम्मू रियासी पार्लियामेंट सीट पे मतदान में हिस्सा ले रहे हैं, ये दर्शाता है कि भारी मतदान हो रहा है। जम्मू का बॉर्डर का एरिया सांबा का हो, आरएसपुरा बिश्ना का क्षेत्र हो, रामगढ़ का क्षेत्र हो, जम्मू शहर हो, जम्मू ग्रामीण क्षेत्र हो, अखनूर खोड़ परगवाल का बॉर्डर का क्षेत्र हो, या सुंदरबनी कालाकोट का क्षेत्र है, या कटरा रियासी और गुलाबगढ़ का पर्वतीय क्षेत्र हो, जबरदस्त वोटिंग हो रही है, जबरदस्त। और लोगों के चेहरों पर जो खुशी झलक रही है, ये बता रही है कि लोग मोदी सरकार को वोट कर रहे हैं और प्रचंड बहुमत के साथ बीजेपी की जीत हो रही है।
दो 19 अप्रैल को जो वोट पड़े थे उसमें वोटिंग परसेंटेज जो है वो कहीं ना कहीं कम रहा है। पहले इकहत्तर फीसदी वोट पड़े थे, इस बार अड़सठ फीसदी वोट जो है वो नहीं, इकहत्तर इकहत्तर अगर आप इलेक्शन कमीशन की,
नहीं, पिछली बार 67% मतदान हुआ था। चूंकि, चूंकि 19 अप्रैल को जो पहाड़ी क्षेत्रों में भारी बर्फबारी और बारिश हुई, फिर भी 70% के आसपास मतदान हुआ है। और जम्मू रियासी संसदीय क्षेत्र में भी भारी मतदान 70% से ऊपर जाए।
लेकिन ये देखने को मिल रहा है कि 10 साल से आपकी यहाँ पर उम्मीदवार थे, लेकिन वो अपने चेहरे पे नहीं, एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे पर ही।
चूंकि मोदी साहब हमारे शीर्षस्थ नेता हैं, उनकी वो सरकार का नेतृत्व कर रहे हैं, उनकी जो नीतियां हैं उनसे जनता खुश है। गरीब आम जनमानस के लिए उन्होंने काम किया है, विकास कार्य किए हैं, इसलिए हमारी सारी उम्मीद, बड़ी उम्मीद हमारे कार्यकर्ता हैं और हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं।
तो आखिरी उम्मीद मोदी जी का ही चेहरा है। ओके, एक आखिरी सवाल पूछूंगा कि पाँच मई को रजौरी अनंतनाग सीट पर जो है वो चुनाव प्रस्तावित है, उस पर क्या खेला होने जा रहा है?
भारी बर्फबारी के चलते पीर पंजाल के दक्षिण में रजौरी पुंछ कश्मीर घाटी से कटा है, जो मुगल रोड एकमात्र रोड कनेक्टिविटी जो रजौरी पुंछ को अनंतनाग और कश्मीर घाटी से जोड़ता है, वो रास्ता बंद है। खुद विपक्षी दलों के नेताओं ने भी कहा है कि वो वहां कैंपेन करने में सक्षम नहीं है, इसलिए चुनाव आयोग ने एक रिपोर्ट मांगी।
नहीं, महबूबा मुफ्ती तो कह रही मैं उसी रास्ते से चलकर यहाँ तक पहुंची हूँ। और
चार घंटे, चार घंटे महबूबा मुफ्ती साहिबा का काफिला पीर की गली मुगल रोड पर रुका रहा। उमर अब्दुल्ला अभी तक उमर अब्दुल्ला साहब रजौरी पुंछ नहीं पहुंच पाए कैंपेन के लिए।
ये कहा तो ये जा रहा है ना कि भारतीय जनता पार्टी उस सीट पर अपना नामांकन नहीं भर पाई है, इसलिए ये दोबारा पूरा जो खेला जो है वो हो रहा है।
भारतीय जनता पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है। बर्फ गिरी है पीर पंजाल में, तो ये बर्फ भी कोई मोदी जी ने थोड़ी गिराई है या कोई बीजेपी ने थोड़ी बर्फ गिराई है।
तो फिर तीन सीटें जिन, जिस कश्मीर के ऊपर आप लगातार अपना दमखम भर रहे थे कि बहुत सारे कामकाज हुए हैं, उन तीन सीटों पर अपने उम्मीदवार क्यों नहीं उतारे?
उतारेंगे, और जो भी एनडीए के घटक होंगे उनका समर्थन करेंगे, जीतेंगे।
डर लगा था।
जहां कमल का फूल होगा कमल का फूल, जहां एनडीए के उम्मीदवार होंगे।
कश्मीर में तो कहीं कमल नहीं है।
चलो एनडीए तो होगा। एनडीए।
एनडीए की जो कहा जा रहा है कि कश्मीर में जो भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवार को नहीं उतारा, तो ये कह रहे हैं कुछ वहाँ पर ऐसे नेता हैं जिनका समर्थन जो है वो भारतीय जनता पार्टी करेगी, इसीलिए मैदान में नहीं उतरेंगे। लेकिन अब अनंतनाग सीट पर क्या कुछ होने जा रहा है, क्या खेला होगा या फिर कोई और बड़ी खबर निकलकर सामने आएगी, उस पर इंतजार होगा इलेक्शन कमीशन के अगले अनाउंसमेंट का। कैमरा पर्सन सुनील के साथ Raman Saini, India Daily Live, Jammu.